मेष राशि के प्यारे दोस्तों और दर्शकों को नमस्ते। मेष राशि के इष्ट देव होते हैं भगवान सूर्य। वे शक्ति, ऊर्जा और स्वाभिमान का प्रतीक माने जाते हैं। सूर्य की पूजा मेष राशि के लोगों को शक्ति, संजीवनी शक्ति और स्वास्थ्य की दृष्टि से फायदेमंद मानी जाती है। इसके अलावा कुछ लोग मेष राशि के इष्ट देव के रूप में हनुमान जी की भक्ति भी करते हैं। मेष राशि के इष्ट देव भगवान सूर्य होते हैं। भगवान सूर्य को सबसे प्रमुख ग्रह माना जाता है और उनकी पूजा विभिन्न धार्मिक शास्त्रों में महत्वपूर्ण मानी जाती है। सूर्य ग्रह से मेष राशि के लोगों को उत्साह, संजीवनी शक्ति और स्वास्थ्य की दृष्टि से फायदा मिलता है। इसके अलावा सूर्य की पूजा से उन्हें नेतृत्व, स्थिरता और समृद्धि की प्राप्ति में मदद मिलती है। भगवान सूर्य का देवत्व अनेक पुराणों, वेदों और उपनिषदों में वर्णित है, जहां उन्हें सृष्टि का अधिपति और जीवन के स्वामी के रूप में श्रद्धापूर्वक पूजा जाता है। मेष राशि के लोग भगवान सूर्य की प्रार्थना करते समय मंत्र का जाप कर सकते हैं। रा ह्रीं ह्रौ सह सूर्याय नमः। रा ह्रीं ह्रौ सह सूर्याय नमः। रा ह्रीं ह्रौ सह सूर्याय नमः। इस मंत्र का जाप करने से सूर्य ग्रह की कृपा प्राप्त होती है और जीवन में ऊर्जा, स्वास्थ्य और सफलता की प्राप्ति होती है। इसके अलावा सूर्य देव की प्रार्थना के दौरान ध्यान और श्रद्धा के साथ उनके समृद्धिकारक गुणों का स्मरण भी किया जाता है। सूर्य की प्रार्थना के समय इसके गुणों का स्मरण किया जा सकता है। एक, ऊर्जा, एनर्जी। सूर्य ग्रह ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। उनकी प्रार्थना से मानव जीवन में ऊर्जा और जीवन शक्ति का वृद्धि होता है। दो, स्वास्थ्य, हेल्थ। सूर्य ग्रह के प्रभाव से शारीरिक स्वास्थ्य में सुधार होता है। इसलिए सूर्य की प्रार्थना से रोगों का निवारण और स्वस्थ जीवन की प्राप्ति होती है। तीन, नेतृत्व, लीडरशिप। सूर्य ग्रह नेतृत्व का प्रतीक है। उनकी पूजा से व्यक्ति में नेतृत्व की क्षमता बढ़ती है और उन्हें अपने कार्यों में सफलता मिलती है। चार, समृद्धि, प्रॉस्पेरिटी। सूर्य देव की प्रार्थना से धन, संपत्ति और समृद्धि की प्राप्ति होती है। वे धन का स्थानीय संचारक होते हैं और समृद्धि का प्रमुख स्रोत माने जाते हैं। सूर्य की प्रार्थना करने से व्यक्ति में उत्साह, साहस और सकारात्मकता का विकास भी होता है। रा ह्रीं ह्रौ सह सूर्याय नमः। रा ह्रीं ह्रौ सह सूर्याय नमः। रा ह्रीं ह्रौ सह सूर्याय नमः। धन्यवाद। कृपया मेरे चैनल आज का एस्ट्रो प्लस भक्ति को लाइक और सब्सक्राइब करें।